सो गाइस, क्या आप लोगों को भी यहाँ पे मोदी सरकार की तरफ से मोबाइल फ़ोन मिला था, बट आप लोगों को इसके अंदर एक प्रॉब्लम देखने को मिल रही है, error code not error your phone contact support team if the problem continue error code. अगर आप लोग यहाँ पे रिट्राई वाला बटन भी आप लोगों को देखने को मिलता है, आप लोग इस पर क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद आप लोगों को यहाँ पे कंटिन्यू यूजिंग मोबाइल नेटवर्क वाला ऑप्शन देखने को मिलता है, आप उस पर कनेक्ट करते हैं। तो कनेक्ट करने के बाद गाइस आप लोगों के सामने यहाँ पे कुछ इस तरीके से प्रोसेसिंग स्टार्ट हो जाती है एंड आप लोगों के मोबाइल फ़ोन के ऊपर ये आप लोगों को शो होने लगता है जेटिंग रेडी हंड्रेड परसेंट। आप लोगों को यहाँ पे कुछ डाउनलोडिंग स्टार्ट हो जाता है, बट आप लोगों को यहाँ पे क्या प्रॉब्लम आ रहा है कि आपका ये जो प्रॉब्लम है यहाँ पे सॉल्व ही नहीं हो रहा है एंड आप लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो गए। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे मेरे मोबाइल फ़ोन के ऊपर कुछ फाइल्स यहाँ पे डाउनलोड होनी स्टार्ट हो चुके हैं, जो कि यहाँ पे zero point three, zero point five M B के आसपास है। अभी मेरे मोबाइल फ़ोन के ऊपर यहाँ पे डाउनलोड होना तो स्टार्ट हो चुकी है, बट आप लोगों के साथ भी यही प्रॉब्लम हो रही होगी कि आपका ये जो मोबाइल फ़ोन के ऊपर प्रॉब्लम मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये प्रॉब्लम आप लोगों को किस वजह से आ रहा है सबसे पहले तो मैं बता देता हूँ। अगर आप लोगों ने अपने मोबाइल फ़ोन को अपडेट कर लिया है एंड अपडेट करने के बाद आप लोग अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करके या फिर रिस्टार्ट करके दोबारा से ओपन कर रहे होंगे तो आप लोगों को ये प्रॉब्लम यहाँ पे हंड्रेड परसेंट देखने को मिल रही होगी। अब बात करते हैं कि ये प्रॉब्लम आपकी किस प्रकार से फिक्स होगी। सिचुएशन में आपको क्या करना है, आपको अपने मोबाइल फ़ोन को यहाँ पे रिस्टार्ट कर देना है एंड रिस्टार्ट करने के बाद आपकी ये जो प्रॉब्लम है यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी। मैं आप लोगों को यहाँ पे लाइव प्रॉब्लम आपकी सॉल्व करके दिखाने वाला हूँ, क्योंकि मेरे को भी यही प्रॉब्लम देखने को मिल रही थी कि मेरा मोबाइल फ़ोन यहाँ पे ऑन ही नहीं हो रहा था। बट मैंने जैसे इसको यहाँ पे रिस्टार्ट किया, यानी कि रिसेट किया, रिस्टार्ट किया अपने मोबाइल फ़ोन को, तो आप लोग देख सकते हैं मेरी जो प्रॉब्लम है मैं आपको यहाँ पे लाइव दिखाऊंगा वो यहाँ पे सॉल्व हो चुकी है। तो मैंने जैसे रिस्टार्ट किया था अपने मोबाइल फ़ोन को, अब मेरा मोबाइल फ़ोन यहाँ पे ऑन होना स्टार्ट हो चुका है। आप लोगों को मैं यहाँ पे लाइव दिखाऊंगा दोस्तों, कोई फेक वीडियो आपको नहीं दिखाऊंगा। अब यूट्यूब पे बहुत सारे यूट्यूबर बैठे हुए हैं कि स्क्रीनशॉट लेके ही वीडियो बना रहे हैं, बट आपको सही सॉल्यूशन नहीं बता रहे हैं। बट आपका भाई आपको यहाँ पे रियल जेन्युइन ट्रिक बता रहा है। अगर आपको वो प्रॉब्लम जो मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में दिखाई वो देखने को मिल रही थी, तो आप लोग क्या करना, अपने मोबाइल फ़ोन को यहाँ पे रिस्टार्ट कर लेना एंड आपकी जो प्रॉब्लम है यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सॉल्व हो जाएगी।